साथियों, लता जी की ससरीर यात्रा एक ऐसे समय में पूरी हुई जब हमारा देश अपनी आजादी का अमरित महुत्सों मना रहा है। उन्होंने आजादी के पहले से भारत को आवाज दी और इस 75 सालों की देश की यात्रा उनके सूरों से जुडी रही है। इस पुरसकार से लता जी के पता जी दिनानात मंगेशकर जी का नाम भी जुड़ा है। मंगेशकर परिवार का देश के लिए जो योगदान रहा है। उसके लिए हम सभी देशवासी उनके रणी हैं। संगीत के साथ साथ राष्ट भक्ति की जो चेतना लता दीदी के भीतर थी। उसका अस्रोत उनके पिता जी ही थे। आजहादी की लड़ाई के दौरान शिमला में ब्रिटीस वाइसरा के कारकम में दिनानात जी ने वीज सावरकर का लिखा गीद गया था। ब्रिटीस वाइसरा के सामने ये दिनानात जी ही कर सकते हैं और उसकी थीम पर प्रदर्शन भी किया था। और वीर सावरकर जी ने ये गीद अंग्रेजी हकुमत को चुनवती देते हुए लिखा था। ये साहस, ये देशवक्ती दिनानात जी ने अपने परिवार को विरासत में दी जी। लताजी ने संभवतह कहीं एक बार बताया था कि पहले वो समाद सेवा के ही ख्षेतन में जाना चाहती थी। लताजी ने संगीत को अपनी आराधना बनाया लेकिन राष्ट प्रेम और राष्ट सेवा उनके गीतों के जरिये भी प्रेरणब पाती गई। चत्रपती सीवाई जी महाराज पर बीर साबर जी का लिखा गीत हिंदू नर्सिमा हो या समर्थ गुरु रामदाजी के पद हो लताजी ने सीव कल्याट राजा की रिकॉर्डिंग के जरिये उन्हें अमर कर दिया आए मेरे बतन के लोगों और जयहिंद की सेना यह वो भाव पंक्तियां हैं जो देश के जन जन की जुबाँ पर अमर कर दी उनके जीवन से जुड़े से कितने ही पक्षे हैं लतादीदी और उनके परिवार के योगदान को भी अमरित महुत्सों में हम जन जन तक लेकर जाएं यह हमारा कर्तब है